वेल हेलो एन वेलकाम है दोस्तों आप सब लोग का टेक एम एम पर एक बार फिर से तो दोस्तों आज हमें काफी स्पेशल फोन को अंबॉक्स करने वाले हैं यह है इंफिनिक की तरफ से आने वाला जीरो अल्ट्रा सिरिसली काफी धमाकेदार फोन है और ऐसे ऐसे फीचर यह जो हमें इस रेंज में देखने के लिए नहीं मिलते हैं तो बॉक्स दी बात करते हैं यहां पर इंफिन जीरो अल्ट्रा लिखा हुए 180 वार्ट की थंडर चार्जिंग मलती है यहां भी आपको जिरो अल्ट्रा के बेंडिंग मलती है पैकेजिंग काफी ज्यादा प्रीमिय जो है ओपन हो जाता है तो यह रहा फर्स्ट लुक हमारे फोन का तो यहां पर दोस्तों 6.8 इंचिस की फुल एच्टी प्लस डिस्प्ले मिलती है काफी मैसिव फोन यहां पर यह बन जाता है पर काफी जदा कंफरेबल है होल्ड करने में और देखते हमें क्या मिलता है यहा आपने फ्री मिलता है साथ में हमें सी टाइप टू 3.5 mm का अडेप्टर भी मिलता है और यहां पर मिल जाती है सी टाइप टू सी टाइप केबल हमारी फास चार्जिंग के लिए दोस्तों आपको दिखाने वारा हूं इसका एडेप्टर जो की 180 वार्ट का है दोस्तों इंफ यहां पर देखने के लिए मिलता है जो काफी यूनीक लुक देता है काफी प्रीमियम हाथ में फील होता है काफी स्लिम भी है पीछे की तरफ आपको कैमरा सेट अप देखने के लिए मिलता है और काफी प्रीमियम होता है फोन हाथ मुझे लगा निता ना प्रीमियम होगा प 200 Megapixel camera भी इसके अंदर आपको देखने के लिए मिलता है और यह texture की मैं बात कर रहा था जो की काफी सही लग रहा है मेरको यहाँ पर वाइड वाले में यह texture नहीं है पर जो ब्लू अला है उसमें आपको यह मिल जाता है और यह स्क्रीन आप देख सकते हैं कर्व है दोनों साइड से और यह जो है 6.8 इंचे की फुल HD डिस्पले है 120 Hz है 3D कर्व डिस्पले हमें इसके देखने के लिए मिलती है साइड में आपको बटन मिल जाते हैं पावर बटन और वोल्म रॉकर्स यहाँ पर मिलते हैं राइट साइड में रूपर से हमारा फोन कुछ इस तरीके का दिखता है जो कि हमें नॉमली 70,000 वाले फोनों में आती थी पर सीरिसली मुझे लग नहीं रहा कि 30,000 के फोन में यहाँ यहाँ पर हो चुका है काफी बढ़िया लग रही है स्क्रीन टू बोडी रेशो की बात पर दो 90.5% स्क्रीन टू बडी रेशो में यहाँ पर देखने के मिलता है पर case लगा देता हूं कि जितने भी curve phone रहते हैं वो काफी ज़्यादा slippery रहते हैं तो यह भी slip हो रहा था तो मैंने सचा case लगा देता हूं तो मैं आपको भी recommend करूँगा कि case लगा लेना काफी बढ़िया लग रहा है अब ये phone अब सबसे बात करते हैं इसके display की कोई 120Hz display के अंदर हमें देखने के लिए मिलता है जो कि मुझे personally काफी ज़्यादा पसंद है 6.8 inches की full HD plus display मिलती है 3D curve display मिलती है तो आप देख सकते हैं कि कितना खूफ सुरत जोएन यहाँ पे look निकल कर आ रहा है 387 की per pixel density आपको इस display में देखने के लिए मिलती है तो कोई भी content अगर आप इसको पर consume करेंगे तो काफी ज़दा मदा आने वाला आपको AMOLED screens की यार बात ही अलग होती है और यह आप देख सकते हैं automatically switch करता है 120 to 60 या पिर जैसे ही ज़रूरत हो आप चाहें तो manually भी कर सकते हैं battery को बचाने के लिए अगर आप 60 पे करते हैं तो battery आपकी काफी बचेगी एक थोटा सा tip दे देता हूँ आपको तो यहाँ पर मैंने 120 कर देगा 120 मज़ा आता है auto switch भी कर सकते हैं आप जैसे भी चाहें तो यहाँ पर दोस्तो डिस्प्ले के लिए तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि काफी बढ़िया डिस्प्ले है मुझे तो बहुत ही पढ़िया लगी है personally मुझे काफी पसंद आई है काफ बात करते है call of duty की तो यहाँ पर आजकल call of duty काफी चल रही है और seriously दोस्तो कोई भी lack कोई भी problem मुझे यहाँ पर gaming करते हुए बिल्कुल भी नहीं हुई यहाँ पर प्रसेसर तो काफी बढ़िया है और heat भी phone जो है यहाँ पर नहीं कर रहा था तो यह चीज मुझे इस phone की का काफी ज़्यदा पसंद आई है gaming काफी कमाल कुई तो gaming lover के लिए फोन हो सकता है जो भी gaming करना चाहते है इस phone के उपर फूल डिस्पले में मज़ा भी आपको काफी ज़्यदा आने वाला है बात कर लेते हैं दोस्तों आप इसकी स्पैसिफिकेशन की तो दोस्तों सबसे बात क की बैटरी मिलती है dual mode मिल जाता है हमें charging के लिए यह काफी बड़िया बात है इस phone की इसके लावा प्रोसेसर की बात करने हमने बता ही दिया कि MediaTek का Dimensity 920 प्रोसेसर आपको देखने करे मिलता है जो कि 6 nanometer के उपर based है इसके लावा वाइफाई 6 dual 5G sim cloud मिल जाता है और साथ मे Android 12 का support भी मिलता है XOS 12 इसके लिए गया है और company कहते है को guarantee major update जो Android पर मिलने वाले है और security जो पैचेज है वो भी आपको यहाँ पर आगे in future phone में देखने के लिए मिलेंगे बात करते है camera department की तो 200 Megafical का OS camera इसके लिए मिलता है 200 Megafical का दोस्तों इसका main camera है इसके लावा 2nd camera की बात करते है अल्डरा वाइड है जो कि 13 Megafical का है इसके लावा 2 Megafical का camera और भी आपको देखने के मिलता है बात करते हैं यहाँ पर 32 Megafical का wide angle camera आपको देखने के मिल जाता है जो कि काफी बढ़िया photo यहाँ पर click करता है अब camera की बात करी रही है तो यहाँ पर sample भी दिखा देखने के मिल जाएंगे जैसकी AI camera देखने के मिल जाता है इसके लावा दोस्तो film mode मिल जाता है जो मुझे personally काफी पसंद आया आप different different यहाँ पर preset दिये गए हैं आप अपनी वीडियो मना सकते हैं शौर्स मना सकते हैं काफी मजा आपको यहाँ आने वाला है कुछ इस तरीक क्लिक करी काफी बढ़िया तरीके से picture क्लिक होती थी वह काफी बड़ा साइज भी जो है उनका मिलता है 25-30 MB की 50-50 MB की फोटो जो है यहाँ बन रही तो आप देख सेते हैं इस पिच्चर में ज्यादा पिसलेटिड आपको यहाँ पर नहीं देखेगा तो आप देख सेते हैं जो कि personally हमें तो काफी ज़दा पसंद आई हैं काफी सारी पिच्चर हमने क्लिक करी कहीं कि पोट्रेट में हमने देखा कि थोड़ा सा वहाँ पे जो है बलर इतना अच्छा नहीं हो रहा था एजिस इतने शाप नहीं कट हो रहे थे वर ओल ओवर जो है यह काफी बढ़िया ह कर सकते हैं तो 13GB की RAM हो जाती है स्टोरिज की बात करें तो 256GB की स्टोरिज इसके दर आपको देखने के लिए मिल जाती है अब चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इसके in display fingerprint की जो की काफी बढ़िया तरीके से वर्क करता है हमने काफी बार इसको ट्राइ किया और सीरिसली य है यहां पर यह ओपन हो रहा था security के लिए हाँ से चीज काफी बढ़िया है और यहां पर face unlock भी आपको देखने के लिए मिल जाता है अपने face से भी अपने phone को यहां पर आप unlock कर पाएंगे और यह भी काफी अच्छे तरीके से वर्क करता है तो दोस्तों face unlock भी इसका काफी ज़्यदा बढ़िया है बात करते हैं इसकी thunder charge की 180 वोट की thunder charge की तो यहां पर हमारा phone 10% charge है और यहां पर देख सकते हैं कितनी तेजी से यह charge होता है मैं आपको example दिखाने वाला हूँ पूरा का पूरा यह कैसे यह fast charge होगा 8 बच के 23 मिनट हुए और किती तेजी से यह बढ़ mode भी मिल जाता है इस तरह के different mode मिल जाते हैं आपको यह furious mode भी मिलता है charging के लिए तो charging के लिए आपको modes यहां पर देखने के लिए मिल जाते हैं और यहां पर देख सकते हैं 12 minute में आप फोन फूल चार्ज हो चुका है seriously दोस्तों यह इसका इतना बड़िया feature है न मतलब आपको मज़ा ही आ जागा इस phone को यूज करने में साथ में दोस्तों मैं आपको पिता दूँ कि यह phone का काफी बड़ा feature है काफी बड़ा plus point है इसके साथ ही दोस्तों यह जो phone है यहां पर यहां पर provide भी करता है all over दोस्तों मुझे तो यह phone काफी पतंद आया है तो दोस्तों यह था Infinix का Zero Ultra तो जितने भी इसकी highlights ही जितने भी main main feature से सारे मैंने आपको यहां पर बताए और personally मुझे यह phone काफी ज्यादा बड़िया लगा है अब यहां पर दोस्तों बात आती है कि क्या चीज़े इस phone के अंदर अच्छी है final word it क्या है तो यहां पर दोस्त आता दो कि बहुत भी बड़िया charging यह करता है और यहां पर company claim करती है 12 मिनिट में 12-13 में seriously यह phone 100% charge हो जाता है और यह बिल्कुल एक next level वाला experience है जो हमें यहां पर देखने के लिए मिला और phone काफी ज़दा premium feel होता है हाथ में काफी बड़िया लगता है तो यह इसका काफी ब speaker की quality काफी अची लगी है 200 megapixel का camera है और camera की quality काफी अची आती है मैंने picture भी आपके साथ यहां पर share की है तो all over काफी बड़िया phone है और यहां पर मैं कहूंगा कि बहुत ही ज़दा practical है मतलब वो सारे feature ने सकना है जो की काफी practical user को चाहिए है gaming भी हमने करके देखी काफी अच् 30,000 जो है phone लेना चाहते है curve phone चाहिए इतनी fast charging चाहिए और काफी कमाल की feature चाहिए तो definitely भी बात है इस phone को आप definitely से यहां पर consider कर सकते हैं तो इसका link दे तूंगा discussion में तो वहां से जाकर आप इसको check out कर सकते हो इसके सारे features तो specification मैंने discussion में भी डाल दी है तो वहां से भी आप जाकर check out कर सकते हो तो आज का जो हमारा phone था Infinix Zero Ultra आपको यह कैसा लगा है मुझे comment करकर दरूब बताना और अगर वीडियो पसंद आई है तो like और subscribe करना share करना भूनना नहीं है तो अफिर जल्दी मलाकात होगी आपसे किसी और वीडियो में तब तक के लिए take care and bye bye